नमस्कार दोस्तों, पड़ताल दुनिया भर की में आपका स्वागत है। तकरीबन सात महीने के अंतराल के बाद हम आपसे एक बार दोबारा रूबरू हैं Prabir Purkayastha के साथ। प्रबीर, आपका बहुत बहुत स्वागत है। हमने आपको बहुत मिस किया, इतना लंबा अंतराल, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इतना कोहराम मचा हुआ, और आज हम चर्चा करने जा रहे हैं आपके साथ एक बार फिर Gaza पर, फिलिस्तीन पर, जिस तरह से हमला चल रहा है और जिस तरह से जो बहुत मार्मिक तस्वीरें आ रही हैं। मैं सबसे पहले एक बड़ा मैप लेकर यहाँ पर मौजूद हूँ ताकि दर्शकों को पता चले कि हम किस इलाके के बारे में बात कर रहे हैं। और ये बताएँ कि आज की तारीख में आप कैसे देख रहे हैं जिस तरह का हमला है।
पहले तो अगर थोड़ी सी साइज के हिसाब से देशों को देखें, अब देखेंगे Gaza पट्टी जो है, यहाँ Gaza पट्टी जो कहते हैं, बहुत छोटा सा इलाका, बहुत छोटा सा इलाका लेके ये है पूरा वेस्ट बैंक जहाँ पर फिलिस्तीनी देश आज बसा बसा हुआ है, वो भी इतना ही टुकड़ा है और Gaza पट्टी उसके साथ होना चाहिए था, वो भी इतना ही टुकड़ा बचा हुआ है। और Israel इस पूरा इलाके को जो उसका 50 percent, forty eight percent, fifty two percent share होना चाहिए था, करीब करीब इस वक्त इस तस्वीर से साफ है कि 80 प्रतिशत कर लिया है। और यहाँ पर सिनाई जो है ये इजिप्ट का पार्ट है, तो यहाँ से यह Gaza पट्टी में उनका एक लिंक है जिसके ज़रिए सामान लोगों को खाने का हो, मेडिसिन्स हो, हर चीज़ वहाँ से पहुँचती थी।
जी।
और जो उनकी एक्सेस Gaza पे थी वो सब Israel के थ्रू ही जाती है।
जी।
ये इजिप्ट का साथ उनका था। ये पहले इन्होंने इस पर कब्जा कर लिया कि हम सामान जाने नहीं देंगे। आज के तारीख पे जो भी खाने का हो, दवाई हो, वो जा रहे है कि एक कॉजवे बना है समुंदर से Rafah दे भेजने की। तो एक तो ये
बड़ी पिक्चर है, बड़ी तस्वीर है,
बड़ी पिक्चर जो है, और Rafah में क्या होने जा हो रहा है उस पर चर्चा।
उस पर अभी हम देखेंगे क्योंकि October 2023 से हमला चल रहा है और लगातार और ज्यादा हिंसक होता जा रहा है। तो अब हम सीधे चलते हैं जहाँ इस समय भीषण युद्ध चल रहा है, जहाँ बड़े पैमाने पर हमला चल रहा है, वह है इलाका ये Rafah. तो Rafah को जिस तरह से निशाने पर लिया है और जिस तरह की तस्वीर है, ये सारे मैप्स हम अल जजीरा से साभार ले रहे हैं ताकि लोगों को पता चले। ये जो एक ह्यूमैनिटेरियन जोन के तौर पर देखा जाता है Rafah, और जिस तरह से वहां से खबरें आई हैं कि अस्पतालों में डॉक्टर्स ने कह दिया है कि अब मास लेवल पे लोग मरेंगे, कुछ भी नहीं है, बिजली खत्म है, सब चीजें खत्म है। ये जो Rafah को क्यों निशाने पर इस समय लिया गया है?
इस पे जाने के पहले मैं दिखा देना चाहता था, जो हमने पहले जिक्र किया था, यह है Rafah क्रॉसिंग जो इजिप्ट के साथ है। दूसरा क्रॉसिंग जो Rafah का है ये Israel के साथ है। ये तो बंद थी ही पहले, ये भी जंग शुरू होने के बाद ये भी अब बंद कर दिया गया है।
जी।
और कोई भी सामान अगर देना है तो यहाँ से समुंदर से कुछ दी जा रही है।
ये जो मेडिटेरियन सी है।
मेडिटेरेनियन सी है, वह समुंदर से कॉजवे बना के जहाज़ों से कुछ सामान भेजी जा रही है। सभी को मालूम है <clears throat> जो सामान पहुंच रही है जितनी ज़रूरत है उससे बहुत कम है, क्योंकि खाने का नहीं है, दवाई नहीं है, डॉक्टर्स के जो होने चाहिए चीज़ें वो उनके पास नहीं है, अस्पताल के चलाने के लिए जो बिजली होनी चाहिए, बिजली घर सब बंद है, क्योंकि उनको क्या कहते जो चाहिए ईंधन जो चाहिए वो नहीं मिल रहा है।
जी। ईंधन नहीं मिल रहा है। हम्म। जी।
और इसीलिए वो इमरजेंसी में कुछ कुछ चीज़ें जो मिल रही है उससे चलाने की कोशिश कर रहे हैं। लगभग सभी अस्पताल के जो इमरजेंसी रूम्स है वो भी इस वक्त विध्वस्त है या तो आ, काम नहीं कर पा रही।
जी। जी, इसीलिए इस पूरे के पूरे इलाके में एक जेनोसाइड दिखाई दे रहा है। और इसी क्रम में मैं चाहूंगी कि जिस तरह से European Union के कुछ देशों ने फिलिस्तीन को स्वीकार किया है कि भाई हाँ हम एक राष्ट्र के तौर पे मानते हैं, हालांकि European Union में भी बंटवारा है, फ्रांस ने कहा कि ये सही समय नहीं है, पहले इस तरह का स्ट्रगल खत्म हो जाना चाहिए था, उसे कैसे देखते हैं, क्या उससे फिलिस्तीन की स्थिति को सुधरेगी?
देखिए, वो तीन देशों ने जो मान्यता दी ही जिसकी बात आप कर रहे हैं, उस पर अमेरिका और Israel काफ़ी नाराज़ है।
जी।
पर ये मान्यता यूरोप के बाहर ज़्यादातर मुल्कों ने दे चुके हैं, तो इसलिए मैं इसको एक बहुत बड़ा चीज़ नहीं मानता हूँ। यूरोप में ये टूट हुई है, ये है, पर अगर इस चीज़ को देखें कि ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस जेनोसाइड क्यों कहा जा रहा है, और ख़ास तौर से यूनाइटेड नेशंस ने ये भी कहा है युद्ध बंद होना चाहिए, और इस पे रेजोल्यूशन सिक्योरिटी काउंसिल में जब आता है तब इस पे अमेरिका उसको बंद रोक देता, वीटो कर देता है।
हाँ, वेटो कर देता है। हम्म।
तो इसको देखते हुए पहले किस पैमाने पर जंग चल रहा है उसको देखें कि छत्तीस हज़ार लोग, ऑलमोस्ट छत्तीस हज़ार लोग मर चुके हैं, उसमें बच्चे ज़्यादातर है, रेशियो जो है बच्चों पर का ज़्यादा है।
जी।
तो एक तो ये चीज़ है, और ये जंग अभी सिर्फ बंद होने की न हो, कोई हाल दिशा में बढ़ नहीं रही है।
दिशा में बढ़ नहीं रही है, और इसी में जंग, एक चीज मैं कहना चाहूंगी जी,
और और ए, एक मिनट, और इजरायली जो मरे थे जिसके ऊपर ये जंग चल चल रही है वो करीब बारह सौ लगभग थे। तो वो देखते हुए ये प्रोपोर्शन देख लीजिए, छत्तीस हज़ार लगभग मरे हैं और ये चल रहा है का ये क्रम, और वहाँ पर बारह सौ मरे थे, तो थर्टी टू वन रेशियो की बात हो रही है। इसके बाद भी Israel कह कह जो कहा है, खास तौर Netanyahu ने जो पिछला स्टेटमेंट दिया है वो ये कह रहा है कि हम वो उनकी पहला जो बुक है उसकी कुछ उसने एक सेंटेंस किया है जिसका मतलब निकलता है किसी को नहीं छोड़ेंगे।
हम्म।
तो ये जो चीज़ें हो उसको देखते हुए जेनोसाइड की जो चित्र लोग कह रहे हैं और जिसके ऊपर फाइनली यूनाइटेड नेशंस की जो ह्यूमैनिटेरियन जो एजेंसीज हैं वो सब कह रहे हैं और ultimately international court of justice जो है वहाँ पर पहुँची पहुँची है ICC international criminal court.
जी। हम्म। International criminal court जी।
Ultimately international criminal court पे जो पहुँची है जिसके ऊपर उन्होंने दोनों को दोष लगाया Hamas के लीडर्स और Israel के लीडर्स भी किया है।
हम्म। हम्म।
पहली बार इजरायली लीडर्स को इस तरह से चिन्हित किया गया है। क्रिमिनल कोर्ट ने कहा है कि इनके खिलाफ जेनोसाइड की मामला दर्ज की जा सकती है।
हाँ, और अरेस्ट के लिए कहा है कि हमें अधिकार दिया जाए।
कहा है। सभी जानते हैं नहीं होने वाला है क्योंकि अमेरिका इसको रोक देगा।
हम्म।
यूरोप में फूट जो पड़ी है जिसकी बात आप कह रहे थे कि तीन दोषों ने रिकग्नाइज देशों ने रिकग्नाइज किया।
जी। नॉर्वे, स्पेन और आयरलैंड।
ये ये तीनों देश पहले रिकग्नाइज नहीं किया था और बहुत सारे यूरोप के देश हैं जो अभी भी Israel के वजह से Palestine को रिकग्नाइज नहीं करता। अब लगता है कि एक टूट आई है, दरार पड़ी है इसमें कि ये ज़्यादा दिन चल नहीं सकता, क्योंकि ये अगर चलता रहा तो ये प्रॉब्लम कभी कहीं जाने वाले नहीं है। और इस प्रॉब्लम इस वक्त मिडल ईस्ट जो कहते हैं वो हम जो वेस्ट एशिया कहते हैं उसके साथ जुड़ा हुआ है।
जी।
और ये ख़ास तौर से दुनिया में, क्योंकि ज़्यादातर मुल्क इस वक्त Israel के ख़िलाफ़ है।
हम्म।
जैसे ग्लोबल साउथ हम कहते हैं, जैसे अफ्रीका हो, एशिया हो, लैटिन अमेरिका हो, ज़्यादातर देश जो है इसके ख़िलाफ़ है, उसके आवाज़ उठाए हैं। इंडिया भी इस, इस, इस चीज़ों पे यूनाइटेड नेशंस में रेजोल्यूशन को सपोर्ट किया है।
जी।
तो ये सब देखते हुए आइसोलेशन Israel का बढ़ रहा है और यही अमेरिका और UK का दर्द है कि इस रेजोल्यू इस तरह की चीज़ें जो हो रहा है वो भी धीरे धीरे दुनिया में अपने आप के अपने आप को आइसोलेट कर रहे हैं।
और जहाँ आप अमेरिका का जिक्र कर रहे हैं, अमेरिका में तमाम जो बड़ी यूनिवर्सिटीज़ हैं वहाँ पर छात्रों ने एक ज़बरदस्त मोर्चा खोला हुआ है कि आप Israel को सपोर्ट करना बंद कीजिए। यहाँ तक उन्होंने ये भी कहा है कि जो कंपनियाँ सपोर्ट कर रही हैं वो अपना पैसा वापस लें। और इसने एक बड़ा एक पॉलिटिकल रूप सिर्फ अमेरिका ही नहीं, UK में हमने देखा, ऑस्ट्रेलिया में हमने देखा, देश के दुनिया के अनगिनत हिस्सों में तो नौजवानों ने एक मोर्चा खोला है कि इस जेनोसाइड को बंद होना है और Israel के बायकॉट का सीधे सीधे उनका कुछ और नारा नहीं है, उनका सीधा नारा है कि बायकॉट होना चाहिए। कंपनियों से भी वो कह रहे हैं कि पैसा वापस लें। और पुलित्जर अवार्ड कमेटी ने भी कहा कि भाई ये सब स्टूडेंट जर्नलिस्ट हैं। तो एक तरह से खदबदाहट या परेशानी तो अमेरिका में Joe Biden को भी देखनी पड़ रही है।
देखिए, European Union किस कगार में खड़ा है ये देखनी पड़ेगी। वो अमेरिका के साथ कितना दिन चल सकता है इन इन चीज़ों को लेके, वहाँ पर फूट पड़ रही है। फूट इसीलिए पड़ रही है, इसलिए नहीं कि वो इन सब चीज़ों से परेशान है, इसलिए पड़ रही है वो लग रहा है उनको दुनिया से वो अलग हो रहे हैं और उनकी जो व्यापार है, उनकी जो कारोबार है, ये सब इसमें नुकसान होगा, क्योंकि एक बड़े पैमाने पे जो हम तीसरी दुनिया कहें, ग्लोबल साउथ कहें, वहाँ पर अफ्रीका, एशिया, लैटिन अमेरिका जो उठती हुई इकोनॉमीज है, जिसकी इकोनॉमिक विकास हो रही है, यूरोप तो गिरती हुई इकोनॉमीज है ना, उनका तो <clears throat> समय बीत चुका है।
जी।
उनको लग रहा है दुनिया पे हमारे दबदबा अब नहीं रहेगा, तो हमको इन चीज़ों से समझौता करना पड़ेगा जो अमेरिका अभी भी नहीं मानता। यूनाइटेड किंगडम तो अमेरिका का पालतू देश माना जाता है, तो ये बदलाव European Union में होगा, यूरोप में होगा, कैसे होगा देखना पड़ेगा। उसके साथ यूक्रेन युद्ध भी चल रहा है, रूस के खिलाफ क्या उनकी रवैया होना चाहिए ये भी चल रहा है, पर वो अलग इशू है।
जी।
मुख्य इशू ये है कि पहली बार नौजवानों में करीब 40 साल बाद, 45 साल बाद, 68 में हाँ, जब वियतनाम लेके उभार था, 68 की जो आपने बात कही सही है, वियतनाम के युद्ध को लेकर जिसमें ड्राफ्ट होती थी, अमेरिकन को भेजा जाता लड़ने के लिए, उसके खिलाफ स्टूडेंट्स ने प्रोटेस्ट किया था।
जी 68 में इस तरह का उभार था वहाँ पर। जी।
उसके बाद यूनिवर्सिटीज़ पे इस तरह का प्रोटेस्ट हमने नहीं देखा है।
जी।
तो और ऐसे जगहों पे जिसको आईवी लीग यूनिवर्सिटीज़ कहे जाते हैं, इंस्टीट्यूशंस कहे जाते हैं, वहाँ पे ये दिख रहा है।
हम्म। हाँ, कोलंबिया यूनिवर्सिटी से लेके सब।
हाँ, वो सब एलीट यूनिवर्सिटीज़ में भी ये इसमें भी ये हो रहा है।
एलएच यूनिवर्सिटी जी।
तो इसको देखते हुए लगता है कि ये सिर्फ Rafah की बात नहीं है, सिर्फ Palestine की बात नहीं है, दुनिया की लार्जर इश्यूज जो है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे ये भी सामने आ रहा है। इस वक्त Rafah उसका केंद्र है।
केंद्र है। तो बहुत बहुत शुक्रिया प्रबीर, और मुझे लगता है कि Rafah में जिस तरह से जो दर्दनाक तस्वीरें आ रही हैं और स्टारवेशन, मतलब जो भुखमरी के कगार पर बच्चे हैं, तो उनके समर्थन में जो आवाज़ें उठ रही हैं, अगर उनका कोई पॉजिटिव इम्पैक्ट दिखाई दे, क्योंकि अक्टूबर से चल रहा है ये सिलसिला। मैं खाली आपको रोक रही थी उस समय कि मुझे लग रहा था कि आज की तारीख में इसे जंग कहना सही नहीं, क्योंकि दर्शकों को अक्सर लगता है कि दोनों तरफ से हथियारबाजी चल रही है, जबकि जो फिलिस्तीन है उसके पास कोई सेना नहीं है, घोषित सेना वाला देश नहीं है।
देखिए, जेनोसाइडल वायलेंस तो आईसीसी ने भी मान लिया है, यूनाइटेड नेशंस पे अमेरिका और एक दो चंद देश को छोड़ के सभी ने मान लिया है कि जेनोसाइडल वायलेंस हो रहा है इस वक्त, और उसमें हमारे कर्नल जो यूनाइटेड नेशंस के साथ थे वो भी मरे हैं, वो भी मरे हैं।
जी। मारे हैं। और संयुक्त राष्ट्र ने कहा है कि वो इजरायली टैंक से की वजह से उनकी मौत हुई है।
लगता है मौत हुई है। तो ये तो देखते हुए तस्वीर तो साफ है कि एक तरफा हो रहा है। एक के पास हथियार सिर्फ नहीं, वो टैंक्स नहीं, हवाई जहाज है, एआई यूज़ कर रहे हैं, किसको मारना है किसको चुनना है मारने के लिए, उसके लिए कहा जा रहा है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टूल्स भी इस्तेमाल कर रहे हैं, मतलब ऑटोमेटिकली मारा जा रहा है।
जी।
तो ये सब देखते हुए इस वायलेंस को जेनोसाइडल वायलेंस आमतौर लोगों ने कहना शुरू कर दिया। अब ये विवादित विषय नहीं है, सिर्फ सिक्योरिटी काउंसिल में अमेरिका इसके खिलाफ वोट देता है और उसके एक दो पिट्टू नेशन जैसे इंग्लैंड है वो भी देता है।
जी।
तो ये तो तस्वीर अब साफ है और ये भी साफ है कि अगर चलेगा, जितना भी जितना ही चलेगा, अमेरिका और Israel दुनिया से आइसोलेट होगा।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया। और दर्शकों, वी आर बैक. तो हम पड़ताल दुनिया भर की अब नियमित करने की कोशिश करेंगे और कोशिश करेंगे कि जो अपडेट्स हैं, जिस तरह से खबरें हो रही हैं, आ रही हैं, उनके पीछे की पड़ताल आपके साथ साझा करें। बहुत शुक्रिया प्रबीर।
धन्यवाद।